Plaint, plaint क्या होता है? जैसे कंप्लेंट होती है तो प्लेंट जो है वह एक क्लेम का स्टेटमेंट होता है, जो भी क्लेम करना है उसका स्टेटमेंट है जिसके प्रेजेंटेशन पे सूट इंस्टीट्यूट किया जाता है। ठीक है, तो यह प्लेंटिफ की प्लीडिंग होती है। प्लेंटिफ अपना जो स्टेटमेंट है, अपने जो भी क्लेम वगैरह हैं उनको जब लिखित फॉर्म में प्रेजेंट करता है जिसके बेस पे सूट इंस्टीट्यूट होता है, इस चीज़ को कहते हैं प्लेंट। प्लेंट के एसेंशियल्स क्या क्या हैं, पर्टिकुलर्स क्या क्या हैं, प्लेंट के अंदर क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, कोर्ट का नाम जिसके अंदर सूट लाया गया है, यह फैक्ट्स बताना कि कोर्ट क्या उसके अंदर, कोर्ट के जुरिस्डिक्शन में आता है यह सूट, और प्लेंटिफ और डिफेंडेंट इनके नाम, डिस्क्रिप्शन, प्लेस ऑफ रेजिडेंस, अगर वह माइनर हैं तो ये चीज़ भी बतानी होगी, माइनर या फिर पर्सन ऑफ अनसाउंड माइंड हैं, उसके अंदर फैक्ट्स जो होंगे कॉज ऑफ एक्शन के वही बताने ज़रूरी हैं, और यह कब हुआ कॉज ऑफ एक्शन, कांड वगैरह जो था कब हुआ, सब्जेक्ट मैटर जो है उसकी वैल्यू, ठीक है, रिलीफ जो क्लेम की गई है, प्लेंटिफ बता रहा मुझे क्या क्या रिलीफ चाहिए, अगर मनी की रिकवरी का, पैसे की रिकवरी का सूट है तो उसमें प्रिसाइज अमाउंट बताना है जो क्लेम किया गया है, और इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई क्लेम है तो उसमें उस इमूवेबल प्रॉपर्टी जो है उसका डिस्क्रिप्शन बताना है जिससे कि उसको उसकी पहचान की जा सके। ऐसे ये सारी रिक्वायरमेंट्स हैं, पर्टिकुलर्स हैं प्लेंट के। किन किन ग्राउंड्स पे प्लेंट को रिजेक्ट किया जा सकता है। अगर वह अंडर वैल्यूड हो, सब्जेक्ट मैटर जो है, मान लो पाँच लाख की ज़मीन है, उसमें सब्जेक्ट मैटर जो है ज़मीन है और आपने प्लेंट में उसकी वैल्यू केवल एक लाख रुपए लिख दी है तो अंडर वैल्यू है। और उसके बाद अगर पूरा सफिशिएंट स्टाम्प नहीं लगाया गया हो उस केस में भी प्लेंट को रिजेक्ट किया जा सकता है। कॉज ऑफ एक्शन जो है वह डिस्क्लोज ही ना किया गया हो उस केस में भी प्लेंट रिजेक्ट की जाएगी। और अगर जो स्टेटमेंट है प्लेंट में वह लॉ द्वारा बार्ड हो उस केस में भी रिजेक्ट की जाएगी, या फिर प्लेंट डुप्लीकेट में ना फाइल की गई हो, प्लेंट डुप्लीकेट में फाइल करनी ज़रूरी है, अदरवाइज़ वह रिजेक्ट कर दी जाती है। और रूल नाइन के जो भी प्रोविजंस हैं उनको कंप्लाई ना किया गया हो, इसमें क्या है, डिफेंडेंट को कॉपी ना दी गई हो और समन्स की फ़ीस वगैरह भी सात दिन के अंदर ना जमा की गई हो। अब समरी देख लेते हैं। प्लेंट क्या है, क्लेम जो है उसका स्टेटमेंट है जिसके प्रेजेंट करने पर सूट फाइल होता है। यह प्लेंटिफ की प्लीडिंग है। इसमें क्या क्या होता है, कोर्ट का नेम, उसका जुरिस्डिक्शन है या नहीं, पार्टीज़ के नेम वगैरह, डिस्क्रिप्शन, प्लेस ऑफ रेजिडेंस, अगर वह माइनर है तो ये चीज़ भी स्टेट करनी होगी, कॉज ऑफ एक्शन होगा और क्या रिलीफ सॉर्ट की गई है, सब्जेक्ट मैटर की वैल्यू, स्टाम्प वगैरह और आपका मनी से रिलेटेड है, सेट ऑफ है, इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई क्लेम है तो उसका डिस्क्रिप्शन वगैरह। किन किन केसेस में प्लेंट रिजेक्ट की जा सकती है, जब कॉज ऑफ एक्शन ही नहीं बताया गया, या फिर वह लॉ द्वारा बार्ड है, या फिर सब्जेक्ट मैटर जो है उसको अंडर वैल्यूड शो किया गया है, या फिर स्टाम्प पूरा अच्छे से पे नहीं किया गया है, या फिर वह डुप्लीकेट में फाइल नहीं की गई है, या फिर डिफेंडेंट को कॉपी वगैरह नहीं प्रोवाइड की गई हो, समन्स की फीस वगैरह जमा नहीं की गई हो। तो ये केवल इतना सा आपको रटना है। प्लेंट उसके पर्टिकुलर्स ये हो गए, आप किन किन कंडीशंस में ये रिजेक्ट की जा सकती है। Written statement, set off counter claim, ये नेक्स्ट वीडियो में।